हम लाते हैं टॉप नियूज, आपके फेवरेट टॉक शोज और अनलिमिटेट इंटर्टेन्मेंट सिर्फ यूट्यूब पर अगर आपने अभी तक हमारे चैनल सब्स्राइब नहीं किया तो अभी सब्स्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटिस्ट वीडियो के बारे में अफटेट जाने सब्स्राइब कीजिए और हम आपको लिए चलेंगे आपकी फेवरेट वीडियो की तरफ बलोचिस्तान में नंबर गेम का खेल एक और स्तीफा मतवके वजिर आला सनाउला जाहरी के खिलाफ 40 अरकान की हमायत हासिन हो गई उपजिशन अरकान का दावा बाजी कौन जीतेगा सियासी मैश मजीद संसरी खेस उपजिशन के वार नाकाम बनाने के लिए हुकुमती इत्तिहादियों की सर तोड कोशिशें तीन विफाकी गुजरा के कोईटा में डेरे अरकान को बनाने की कोशिशें वजीर आजम की हंगामी तोर पर कोईटा आमद का इमकान साने हाइ मौडल टाउन पर भी महाज गरम होने का ख़दिशा एपी सी की डेडलाइन खत्म होने के बाद ओपोजिशन की स्टेरिंग कमीटी आज लहौर में बैठेगी ताहिरुल कादरी धर्णा नहीं देंगे तरजमान पंजाब हकूमत का दाव सियासी हल चल शेख रशीट और ताहिरुल कादरी में आज अहम मुलाकात होगी हकूमत मुखालिफ मैच में आखवी बॉलिंग का वक्ता आ गया फाइनल राउंड खेलना होगा सरवरा अवामी मुस्लिग की तजवीज वजीर आजम में सियाल कोट येपोर्ट के बैनल अप्वामी टर्मिनल का इफ्ताह कर दिया चार साल मुलक में इंतिशार फैलाने की कोशिश की गई विजली बुहरान आएंदा पंदरा साल के लिए हल कर दिया आज हर सारिफ को गैस मिल रही है शाहित काकान अबासी का तक्रीब से खिताब मुलतान इंतिशामिया की गफलत जिंदगियों पर भारी पढ़ने लगी सीजनल इंफ्लोइंजा से निश्टर अस्पताल में मरीजा जांबाक तादाद 17 तक जा पहुंची एक और लेडी डॉक्टर में वाइरस की तस्तीक कराची में साथ गैर कानूनी बस्टॉप का इंकिशाफ कानूनी फुल्स्टॉप लगाने के लिए केमसी ने एक्शन लेने का मतालबा कर दिया ट्राफिक हुकाम को मरासला बिच्वा दिया गया जेलों में भी पीने के साथ पानी की अदम दस्तियाबी टीफ जस्तिस साकर निसाथ ने नोटिस ले लिया तमाम आई जी जेल खानदाद से 20 जन्वरी तक रिपोर्ट तला सुप्रीम कोट में प्रोसीक्यूटर जन्रल नैब की तकरूरी का मौामला ताखीर का जिम्हेदार कौन अदालत का इस्तफसार कोई मनसूबा बंदी ना होना मुल्क की बदकिस्मती है जस्टिस गुलजार की रिमार्स मूदी के राच में मज़धी आजादी की भी आजादी नहीं हबरदार मुसल्मान लाउट स्टिकर पर आजान ना दे अदालत में पाबंदी लगा दी 15 जन्वरी तक तमाम लाउट स्टिकर्स हटाने का होगन ट्रॉम्प के बेटे को घदार नहीं कहा इशारा मीटिंग में बैठे पॉल मैनफर्ड की जाने था अमरीकी सदर के साबक चीफ स्ट्राटिजिस्ट स्टीफ बैनन ने पल्टी मारली ताजा बयान में डानल्ड ट्राम्ट पुजूनिया को हुबलवतम करा दिया मुल्क भर में सर्दी की शिदत बढ़ करार अस्तोर में मनफी दस सकर्दू में इस चदीद स्थंट से जीले जम गई मिदानी इलाकों में हलकी धुन चाहि रही मौसन की अंदास निराले अमरीका और कैनेडा शदीद सर्दी की लपेट में पारा बंसी 29 तक गड़ने का खच्छा अमरीका में हलाकों की तादाद 22 जबके सिड्नी में पारा 49 गर्मी का 80 साला रिकॉर्ट टूग गया शहर में आग जलाने पर धी पाबंदी इनके मर्शकी साहिल पर टैंकर और मालबरदार बहरी जहास में चक कर आग दो रोज बाद भी ना बुझाई जा सकी अमले के 32 अरकान की तलाश किसमत की देवी ने दो अमरीकी शहरियों को माला माल कर दिया सबसे बड़ी लोट्री के निताय जाए तो बैटे बिठाए अरब पती बन गए बुलिटन का पाकाईदा आगास करेंगे और बात करेंगे वजीरियाला बुलोचिस्तान सनाउला जाहरी की जिनकी कुरसी बदस्तूर खत्रे में है आज एक और सुबाई वजीर के इस्तीफे का इमकान भी जाहर किया जा रहा है जबके बुलोचिस्तान इस्तम्ली का हंगावा खेज इजलास कल होगा वजीरियाला बुलोचिस्तान की कुरसी बदस्तूर खत्रे में है और मुआमलात अब खासे गंभीर हैं क्योंके तीन विफाकी वज़रा कोईटा में मौजूद है और इमकान ये भी जाहर किया जा रहा है कि आज के रोज वजीर आजम पाकिस्तान भी कोईटा जा सकते हैं ताके इस बहरान पर किसी सूरत काबू पाया जाए तो हो क्या रहा है? मौामलात क्या है? इस सिपोर्ट में जानिए वजीर आला बलोचिस्तान अबाब सनाउला जाहरी की मुश्किलात कम नहों सकी बलोचिस्तान में तबदीली की हवा चल पड़ी सनाउला जाहरी की कुरसी मसलसल डगमजा रही है तहरी के अदम एतमाद नाकाम बनाने के लिए तीन विफाकी बुज़रा ने कोईटा में देरे डाल लिए खुर्रम्द स्थीर, जाम कमाल और अबदलकादर बलोच ने नाराज अरकान को मनाने की कोशशें तेज कर दी मुज़रात का एक दौर गुज़रा रोज नाकाम हुआ, दूसरा दौर आज होगा जिसमें पेश्रफ्ट का इमकान है मुलोचिस्तान में नंबर गेम का खेल एहमियत अख्तियार कर गया है जराय का कहना है कि आज एक और सूबाई वजीर के इस्तीफे का इमकान है गुज़शता रोज सूबाई वजीर शेख जाफर मंदोखेल के मुस्ताफी होने के फैसले के बाद सूबे में वजारतों से इस्तीफे देने वालों की तादाद 6 हो गई उपोजीशन जमातों और मुनहरिफ अरकान का ये दावा है कि तहरीक अदम एत्माद को काम्याब बनाने के लिए उनके पास 40 अरकान है इन हाउस तबदीली उनका हक है वजीर आजम भी हमारा फैसला तबदील नहीं करा सकते ताहम हकुमत के तिहादियों ने लजाम लगाया के वजीर आला के खिलाव तहरीक अदम एत्माद लाने का मकसद सेनिट के इंतखाबात को सबुताश करना और सूबाई असमली को खत्म करने की साज़श है बलुचिस्तान असमली का हंकामा खेज इजलास कल होगा किसके नंबर्स ज्यादा हैं और किसके कम दूद का दूद और पानी का पानी हो जाएगा बलुचिस्तान हकूमत की नईया डोल रही है और ऐसे में वजिर आजम के हंगामी दौरे का इमकान जाहिर किया जा रहा है रेस्क्यू आपरेशन के लिए वजिर आजम की हंगामी तोर पर कोईटा आमत मतवके है जबके विफा की वुज़रा बलुचिस्तान के नाराज अरकान को मनाने में नाकाम नज़र आते हैं मौमलात खासे मुश्किलात का शिकार है यहाँ पर और वजिर आला बलुचिस्तान नवाब सना उल्ला जाहरी को एक बड़े चैलेंज का सामना है ऐसे में क्या वजिर आाजम का दौरा कोई खुर्बानी दे कर जाएगा और नाराज अरकान को इस सूरत मनाया जाएगा या पर मौमलात यूं ही रहेंगे और नाराजी लोगों को किसी और तरीके से राजी करने की कोशश की जाएगी इस सारे मौमले पर खासी नज़र रखे हुए हैं वेरोचीफ कोईटा अरफान साइद उनकी तरफ चलते हैं उनसे बात करके मज़ीद जाने की कोशश करते हैं अरफान बताईएगा आप इस मौमले को काफी दिनों से अब्जर्व कर रहे हैं और अब आपको क्या लग रहा है ये तीन वुजरा जो मौजूद हैं वजीर आजम भी अगर दौरा करते हैं तो क्या वे आउट निकल सकता है क्या है आफर करने के लिए उनके पास नाराज अरकान को जी बिल्कुल बलुच्टान में जो सुरत इहाल है दिन बद दिन वजीर आला बलुच्टान के लिए खतरे की घंटियां बजा रही है और कल का जो इजलास होना है उसके पर सब की नजरे है क्योंके कल तो जो इजलास होगा उसमें आपोजिशन की जानेब से जो तेरी के अदमे इतमाद की जो करारदाद है वो टेबल की जाएगी उस पर स्पीकर जो टाइम देंगे, कितने दिन का टाइम देंगे, दो दिन का देंगे, या उसी दिन या अगले दिन इसको निप्टाएंगे, तो ये कल सूरतियाल पता चलेगी, लेकिन सूरतियाल चूँके रोज बरोज घंबीर होती जा रही है वज़िर आला के लिए, इतलाद के मताबिक जो नाराज अरकान से हमारे रापते हुएं, उनका ये कहना है, कि वो किसी सूरत भी वज़िर आजम से मुलाकात नहीं करेंगे, और इस क्योंके बहुत देर हो चुकी है, अब आज कितना दिन है, और वो बहुत आगे तक पहुंच चुके, एक नया अला आराज अरकान को मनाने के लिए, इस वक्त जो इतिहादी है, वो भी वज़िर आला के साथ खड़ी हैं, और उनका ये कहना है, कि वो तो अपने जो फिगर्स है, उनको उन्होंने पूरा किया है, लेकिन इस वक्त मौझूद जो मुस्लिमी गनून के अरकान है, जो तूट त आरकान की तादाद, ओो कहरें, वो पूरी है, वो अब तक सिर्फ नेशब पार्टी का एक रुपन तूटा है, इसके लावा पशनुल्खा अभी तक 14 अरकान के साथ खड़ी है, वज़िर आला के साथ, लेकिन वज़िर आला के लिए एक मुश्किल ये है, कि उनके जो वज आरकान के साथ को बाला के लंपाद, तक सब